हमारे देश में गरीब और गरीबी का एक बड़ा हिस्सा जंग लड़ रहा है। साथ ही वैश्विक महामारी कोरोना के कारण लगे लॉकडाउन से गरीब व दिहाड़ी मजदूरों का बुरा हाल है। वहीं कल बीती रात एक गरीब महिला के घर में लगी आग ने उसके परिवार के आशियाने को बिखेर दिया है। मामला बलिया जनपद के स्थानीय रसड़ा तहसील स्थित कोटवारी गांव का है, जहां बीती रात लगी आग ने एक गरीब महिला निशा चौहान की जिंदगी तितर बितर कर दी है। पीड़ित महिला के अनुसार बीती रात बरसे आग के कहर में महिला के जीवन की जमा पूंजी व सपने स्वरूप तथा रखे हुए लगभग 7,000 रुपए सहित जेवर व राशन भी जल के खाक हो गया, जिसमें उसके ऊपर मुसीबतों का पहाड़ टूट गया। वहीं पीड़ित महिला निशा चौहान की माने तो वो 8 वर्ष पूर्व अपने पति द्वारा छोड़े जाने के बाद रसोईया का काम करके अपने 3 बच्चों व अपनी सास का भरण पोषण कर रही है। साथ ही उसे आज तक किसी भी सरकारी सुविधा जैसे आवास व शौचालय का भी लाभ नहीं मिला, जिससे वो काफी परेशान है। जब हमने बातचीत की, उसने बताया कि उसने अपनी मुसीबतों से निजात पाने हेतु आवास व शौचालय के लिए कई बार कोटवारी के ग्राम प्रधान ब्रजेश कन्नौजिया से ग्रह किया है, पर हर बार वो टाल मोल करते रहते हैं। आज तक उसे किसी योजना का लाभ नहीं दिलाया। अब देखना ये है कि क्या इस दुखियारी महिला की मदद हो पाएगी या नहीं। मामला हवा हवाई बन के ही रह जाएगा। बलिया से वरुण चौबे की रिपोर्ट, SKH news.
बताइए,
निशा।
कहाँ रहती हैं आप?
कोटवारी।
आपके घर में हादसा हुआ है, क्या हादसा हुआ है कल रात का?
कल हम गए थे गेहूँ दवाने तो ये हमार लड़का डिबरी धरौले रहलन, उनसे आग लग गइल। हम घरे रहबे ना कैनी।
हम्म।
अब बहुत हम केहू आगे पाछे नहीं खे। हमार आदमी दूसर शादी कर लेले बाड़न।
हम्म।
स्कूल में खाना बना के लइकन के अपन जियाई ना।
अच्छा, कितने लोग हैं आपके परिवार में?
5 जन, एक सास है, एक लड़की, 2 लड़का।
अच्छा, तो आप और स्कूल में खाना बना के अपना जीवन यापन करती हैं।
हाँ, स्कूल में खाना बना।
मतलब क्या कुछ नुकसान हुआ है कल आग जो लगी थी आपके यहाँ?
वो पैसा वैसा जल गया था और जेवर वेवर तो वो सब जल गया, गेहूँ चावल सब जल गया।
मतलब कितना पैसा होगा आपका?
7,000 के लपेट में है।
अच्छा, 5,000 रुपये होगा।
रसोईया वाला तनख्वाह मिलल और लेके आई रहनी और गैस वाला रहला, वो सब लिया के धैले रहनी सब।
अच्छा, तो उसमें और क्या आपका नुकसान हुआ है?
और चावल जल गइल बा, कपड़ा लत्ता सब जल गइल बा, बच्चन का कॉपी किताब सब जल गइल।
अच्छा, अनाज भी जला है। अच्छा, तो मतलब अभी आप जैसे बता रहे हैं कि आप बहुत गरीब हैं, आपको दिक्कत हो रही है, तो क्या आपको सरकारी आवास या शौचालय वगैरह मिला है क्या?
नहीं मिला है।
उसके लिए मतलब कुछ अप्लाई किया था आपने, प्रधान जी से कहा था ऐसा कुछ?
हाँ, प्रधान जी से कहनी तो कहलन कि ठीक बा मिली, आई तो हम
तो अभी आया नहीं आपका?
नहीं।
कब का कहीं है उनसे, कितना समय हो गया कहा हुआ?
अभी 2-3 दिन भइल, 4-5 दिन भइल, फिर आज कहनी कहलन हाँ आई।
तो उसके पहले भी कभी कही थी, 4-5 दिन पहले के पहले भी कभी?
हाँ, पहले भी कहले रहनी।
कितना कहीं समय?
1-2 महीना बादो कहनी कि हमके एगो आवास दिवा दी।
मतलब आज तक आपको आवास नहीं मिला है, आप प्रूफ है गरीबी रेखा के नीचे।
नहीं, अभी नहीं खे मिलल।
अच्छा,
फिर 5-6 महीना बादो कहले रहनी कि एगो आवास दे दी, कहनी कि आई तो हम दे दी, बस ये कहनी।
मतलब लंबे समय से आप कह रही हैं, आपकी बातों को नहीं सुन रहे हैं वो।
हाँ।
ठीक।